असलाम अलेकूल हैलो आज हम बनाएंगे आलू और मेथी की सबजी एकदम सिंपल तरीके से और ये मेरे पास एक बड़ी साइस की मेथी है इसको हमने अच्छी तरह से वाश करके इसको साफ करके रखे है और एक मीडियम साइस का आलू है इसको हमने इस तरह से कट लाके रखे मीडियम साइस की हमने प्यास लिये इसको भी स्लाइस में कट किये एक छोटा टमाटर लिये हमने उसको बारिक चॉप किये दो गिरीम चीली है और हम नमक लेंगे अपने टेस्ट के इसाब से और ऑईल है यह सबजी हम एकदम सिंपल तरीके से बनाएंगे और बहुत ही डेस्टी लगती है और अच्छी भी लगती है और इजी भी है अभी हम शुरू करेंगे यह हमें ग्यास पर कड़ाई चड़ा दिये इसमें ऑईल डालेंगे अब इसमें प्यास दाट करेंगे हरी मिल्ची, और टावड़ आड़ करेंगे अब हरी मिल्ची और टामाड़ अधी मेथी हम अधी और अलुके मखे बआप पॉराज सब लेंगे मादा नम को एकड़ाएं मेथी को अच्र scor मेथी इसमें नमक बठर लेंगे अब इसमें हमने नमग आट किये अब इसको हम कवर करके दो मिनिट के लिए खुश करेंगे अभी हम चेक करेंगे यह मुझी हमारी सबजी रेडी आलू भी अच्छी तरह गल चुकी है अभी हम ग्यास ओफ करेंगे और इसको डिश आउट करेंगे यह हमने डिश आउट किये बहुत ही अच्छी बनी है आलू और मेथी की सबजी एकदम सिंपल तरीकी से हमने बनाए है और एकदम कुईक भी बनती है और टेस्टी भी है आप इसको रोटी के साथ चावल के साथ खा सकते हैं बहुत ही लाजवाब बनती है आप भी इसे जरू ट्राइ कीजिए अगर आपको मेरी रसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक मेरे चैनल को सब्क्राइब क करना ना भूले कमेंट भी कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग